नमस्कार दोस्तों आप सभी का हमार यूटूब चैनल में स्वागत है welcome to this video तो फ्रेंड इस वीडियो के अंदर हम कुछ नया पढ़ने वाले analytical balance के बारे में बहुत ही important topic है फ्रेंड आगर आपका इंटर्वीव के लिए जा रहे हो तो वहाँ पर भी आपको इसके बारे में question पूछा जा सकता है कि आप balance के बारे में क्या जानते हो यानि कि जो हमें समझ देजा आपके पास कुछ drug है API या फिर एक्सेपेंट है उसे आपको वेट करना है वेंग करना है उसका तो कि आप इस analytical balance की उपर आप रखके उसका वेंग कर सकते हो आपको gram में लेना है mg में ले बात करने वाले सिर्फ analytical balance के बारे में जितना मुझे पता है मैं उनके नाम आपको बता देता हूं फर्स्ट मुझे पता है analytical balance सेकंड आता है semi micro balance थर्ड आता है micro balance फोर्थ आता है precision balance उसे आम टॉप लोडेड बैलेंस भी कहते precision बैलेंस को और जो हमारे पास analytical balance होते है इसके आ micro balance होते है friends उसके आंदर जो हमारे weights होते हो सभी mg के आंदर होते है okay जैसे कि 20 mg 200 mg 200 mg और कभी कभी gram में भी present होते है तो 200 ग्राम तो ऐसे यहाँ पर present होते है लेकिन micro balance में सभी जो weights है हमारे हो micro gram में होते है okay mg में सभी हमारे weights present होते हो जो precision balance है उसके सभी weight जो हमारे पास तो gram में present होते है तो यह से भी balance है तो यह बहुत ही important balance है तो जब हम यहाँ पर company के आंदर जब भी जाते है तो वहाँ पर आगर आपको कुछ drug या फिर कुछ excipient वहाँ पर weighing करना है तो यहाँ पर आप कर सकते हो तो यहाँ पर आपको screen के उपर balance देख रहा होगा तो इसका थोड़े से आम इसके बारे में जानकर ले लेते हैं तो यहाँ पर उसका देख लिजए draft shield है यानि कि कुछ mirror जैसे उसके side में होता है next level indicator उसके आंदर क्या हो नहीं है तो आपका जो balance है तो properly work नहीं करेगा इसी बाइसे जब भी आप कुछ भी weighing करने के लिए जाते हो तो पहले उसका जो indicator है उसको हम spirit level बोलते है तो spirit level center में है या नहीं यह आपको देखना है तो यहाँ पर एक display यहाँ पर आमारे जो भी weights है तो weights यहाँ पर display करता है next level adjustment fit power button यहाँ जो भी हमारा balance है ओन या आफ कर सकते next tier button तो tier button क्या क्या है tier button देख लिए यहाँ पर display के उपर 10.000 दीख रहा है gram तो आगर आप tier button पर click करोगे तो वहाँ पर सभी जो है तो जिरो हो जाएगा तो यह tier button इसलिए होता है कि जो भी आपका substance या drug है तो tier करने के लि यह जो अंदर दीख रहा है circular तो यह balanced pan है friends जो 10 gram के नीचे वो balanced pan है जब भी आप weighing करने के लिए जा रहे हो तो वहाँ पर क्या करना चाहिए first आपको ensure करना है कि वहाँ पर जो भी आपका balance pan है वो clean है या नहीं अगर वहाँ पर clean नहीं तो आपको brush लेके जो camel hair brush होता है तो उ यह आपको याद रखना है कि जब भी आप कुछ भी weighing करने के लिए जाते हो तो यह सभी वहाँ पर आपको किसी भी balance के उपर देखेंगे तो यह सभी होता है balance के बारे में आप थोड़ी सी और जानकर इसके बारे में ले ले लेते है first आपको क्या करना है friends जब भी आप के उपर कुछ गिरा तो नहीं है मतलब कोई ड्रग वगरा गिरा नहीं है यह भी आपको देखना चाहिए अगर कुछ वहाँ पर spillage होता है तो यहाँ पर आपको camel hairbrush के त्रू वहाँ पर आपको निकालना चाहिए और आपको और एक बात याद रखना है कि जब भी आप weighing कर रहे हो तो आपको यह जो डॉर है तो डॉर टोटल डॉर मतलब लेफ्ट और राइट साइट का डॉर्स वहाँ पर आपको क्लोज रखना है तो यह था analytical balance के बारे में कई बार इसके उपर आपको इंटर्यू के इंटर्यू में भी question पोचे जा सकती कि balance के बारे में तो मैंने अभी आपको जो four balances बता है तो उनमें से एक था analytical balance तो analytical balance में हम कौन-कौन से weight ले सकते हैं उसके बारे में थोड़ा सी जानकरी मैं आपको दे देता हूँ अलग-अलग weights होते हैं आप अगर किसी हर industry के अंदर अलग-अलग weights होते तो कौन-कौन से weights होते हैं वह भी मैं आपको थोड़े सा बता देता हूँ तो first देख लिए यहाँ पर analytical balance के लिए हमारे पास first देख लिए 500 gram भी हम वहाँ पर ले सकते हैं ओके 500 gram ले सकते हैं या फिर 50 gram ले सकते हैं okay 100 gram भी वहाँ पर हम ले सकते 20 mg भी वहाँ पर हम ले सकते 200 mg भी हम वहाँ पर ले सकते तो इसे भी analytical balance के लिए होता है आपको याद रखना है कि हर एक जो इंदर तो इंदस्ट्री अलग-अलग यहाँ पर balances वहाँ पर उनके अलग-अलग balances होते अप्लोड करेंगे तो फ्रेंड इस वीडियो के अंदर बस आपको इतना ही बताना था याद रख लिजिए अनलाटिकल बालेंस बहुत ही important होता है आपको क्या-क्या नहीं करना है वहाँ पर भी कुछ बाते जो है तो याद रखनी चाहिए तो फ्रेंड इस वीडियो के अं